हेलो दोस्तों, और स्वागत है आपका TotalPrep UPSC चैनल में, जिसमें आज मैं आपके लिए लेके आया हूं आज की सारी Current Affairs का रैपिड Roundup। जी हां दोस्तों, The Hindu, Indian Express, PIB और भी दूसरी सोर्सेज से आज की वो सारी न्यूज़ जो UPSC प्रीलिम्स और इसी तरह के दूसरे एमसीक्यू बेस्ड एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट हैं, रेलिवेंट हैं, उन सारी न्यूज़ की कवरेज रैपिड फॉर्मेट में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। साथ ही साथ न्यूज़ की कवरेज के साथ ही साथ हम उन स्टैटिक के पोर्शन पर भी ध्यान देते चलेंगे जो कि इन न्यूज़ के Current Affairs में आ जाने की वजह से अब रेलिवेंट हो गए हैं। तो आपका डायनामिक और स्टैटिक दोनों पोर्शन का एक रैपिड रिवीजन इस वीडियो के साथ हो जाएगा। तो आज जैसा कि आप इस फ्रंट पेज से देख ही सकते हैं कि आज इंटरनेशनल एमएसएमई डे है, ठीक है। तो एमएसएमई के इश्यूज पे सुई धागा करके बहुत बढ़िया फिल्म आई थी, उसका पोस्टर मैंने यहाँ पर दिया, आपको याद रहेगा। 27 June is international MSME day, ठीक है। चलिए चलते हैं आज की पहली न्यूज़ पर। आज की पहली न्यूज़ है regarding constitutional reform in Russia. देखिए, रिफॉर्म को यहाँ कोट्स में दिया गया है, जिससे कि आपको पहले ही कोई किसी कहीं भी रीडिंग पैसेज वगैरह में ये पॉइंट अगर आपको पता हो तो आपको काफ़ी हेल्प हो जाएगी कि कोट्स में अगर कोई बात दी गई है, जैसे कि यहाँ पर देखिए रिफॉर्म को कोट्स में दिया गया है, तो इसका मतलब ये है कि शायद ये रिफॉर्म ना होके उसका उल्टा है, ठीक है। इस बात को व्यंग्यात्मक तरीके से कहा जा रहा है। इस बात को और हाईलाइट करने के लिए देखिए मैंने एक कार्टून भी यहाँ पर दिया हुआ है। कहते हैं कि a picture is worth a thousand words, ठीक है। तो एक इमेज जो है वो एक हज़ार शब्दों की बात को बयां करती है। ये फ्रेज भी बहुत अच्छा फ्रेज है, आंसर राइटिंग, ऐसे राइटिंग वगैरह में आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये जो एक डॉल होती है, सोचिए ये जो साइड में डॉल का हेड रखा है उसको इस डॉल के टॉर्सो के ऊपर रख दिया गया है। ऐसे आप इमेजिन करिए तो व्लादिमीर पुतिन का, जो रशिया के राष्ट्रपति हैं, उनका आपको इमेज दिखेगा। ये जो डॉल है जिसमें डॉल के अंदर डॉल होती है, उसको खोलो तो उसके अंदर एक और डॉल होती है, इसको रशियन डॉल कहते हैं, ठीक है। तो रशिया में इस तरह की डॉल को ईजाद किया गया था। आप में से कई लोगों ने शायद बचपन में ऐसी डॉल के साथ खेला भी हो। तो यहाँ क्या दिखाया जा रहा है, रशियन डॉल है देखिए, जो कि व्लादिमीर पुतिन है। उसके अंदर में अगर आप पुतिन को खोलेंगे तो उसके अंदर में जो दूसरी डॉल होगी वो आपको स्टालिन, जोसेफ स्टालिन, जो रशिया के कुख्यात नोटोरियस डिक्टेटर रहे हैं, उनकी डॉल आपको मिलेगी। तो बेसिकली पुतिन अंदर से स्टालिन है, यानी पुतिन एक डिक्टेटर है, ऐसा कहा जा रहा है इस इमेज के द्वारा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं यहाँ पर बेसिकली आज की न्यूज़ क्या है कि कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म पे रशिया में वोटिंग होने वाली थी, जो कि कोविड की वजह से थोड़ी पोस्टपोन हो गई है। रशिया, व्लादिमीर पुतिन जो कि भूतपूर्व केजीबी अध्यक्ष हैं, लाइफ टाइम केजीबी एजेंट हैं। केजीबी यानी रशिया की खुफिया जो एजेंसी है, जैसे यूएस की सीआईए है, इंडिया की रॉ है, वैसे ही रशिया की केजीबी है, सोवियत यूनियन के समय की केजीबी थी, ठीक है। तो व्लादिमीर पुतिन उस समय केजीबी के एजेंट थे, बाद में केजीबी के अध्यक्ष बने। अभी काफ़ी समय से वो रशिया के सर्वे सर्वा है, आप ऐसा कह सकते हैं, ठीक है। क्या कहा जा रहा है देखिए कि voting for constitutional reforms in Russia had begun on twenty fifth June. The voting had begun amid the outbreak of the global COVID nineteen pandemic. The voting was originally scheduled to be conducted on twenty second April, had to be rescheduled to first July following the rising number of COVID nineteen cases in Russia.
ठीक है, क्योंकि अब कोविड आ गया तो ये इस पर वोटिंग पोस्टपोन हो गई। देखिए इस कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म के बारे में क्वेश्चन जो आएगा इस रिफॉर्म के बारे में आएगा। ठीक है, तो Vladimir Putin current term as the president of Russia ends in 2024 2024 में उनका टर्म खत्म हो रहा है। 15 जनवरी को प्रेसिडेंट पुतिन जो अपने सालाना एक वहाँ की पार्लियामेंट को एड्रेस करते हैं तो उन्होंने अनाउंस किया कि उनकी 14 आर्टिकल्स में, उनके संविधान के 14 आर्टिकल्स में कुछ अमेंडमेंट किए जाएँगे। ठीक है, for introducing these amendments he called for for a nation wide referendum और अ नेशनल वोट। ठीक है, तो वहाँ के संविधान में शायद ये प्रावधान है कि संविधान में संशोधन एक राष्ट्रव्यापी रेफरेंडम जनमत संग्रह के द्वारा किया जा सकता है। तो as per the amendments the term of the current and former president of Russia will be reset और काउंटेड फ्रॉम जीरो फ्रॉम 2024। आप देखिए ये कितना, ये एकदम से हास्यास्पद होता अगर ये सच नहीं होता। ठीक है, क्या है रशिया के संविधान में ये बताया गया है कि कोई भी दो बार से ज़्यादा राष्ट्रपति नहीं रह सकता। जैसे कि यूएस के संविधान में भी यही प्रावधान है, तो कोई भी राष्ट्रपति वहाँ होता है वो दो बार चार चार साल के दो टर्म सर्व करता है, आठ साल के बाद वो सक्रिय राजनीति से संन्यास ले लेता है, क्योंकि अब वो फिर से राष्ट्रपति बन नहीं सकता। पर यहाँ पर व्लादिमीर पुतिन पिछले 20 सालों से रशिया के सबसे टॉप मोस्ट पोजीशन को होल्ड किए हुए हैं और अब फाइनली वो संविधान में ऐसे बदलाव ला रहे हैं कि 2024 से ये माना जाएगा कि नहीं, उन्होंने इसके पहले कोई भी टर्म सर्व नहीं किया है, ज़ीरो कर दिया जाएगा। जैसे मतलब ये कोई मीटर है जिस पे बटन दबा के उसको ज़ीरो कर दिया गया और बोला जाएगा कि नहीं नहीं, ये तो पहली बार ही राष्ट्रपति बन रहे हैं। ठीक है, तो वो फिर से यानी आठ साल के लिए बन जाएँगे। और इसके पहले भी ये उस तरह के संविधान के साथ बहुत सारे खेल कर चुके हैं, जो कि मैं आपको बता दूं मेंस में आंसर राइटिंग में, ऐसे राइटिंग वगैरह में आप इसको पॉइंट के तौर पे यूज़ कर सकते हैं कि क्या होता है कि संविधान संविधान का पालन करते हुए भी कैसे राजनेता सत्ता के साथ खेल देते हैं। देखिए, तो पहले संविधान में सारी ताकतें रूस के राष्ट्रपति के हाथ में थी और प्रधानमंत्री महज एक फिगर हेड हुआ करता था। जैसे हमारे देश में राष्ट्रपति होते हैं, कोई एक्चुअल पावर उनके हाथ में होती नहीं है। तो व्लादिमीर पुतिन वहाँ पर राष्ट्रपति बने और अपने जूनियर, उनके जो राइट हैंड है, उनके चेले हैं समझिए मेदवेदेव, उनको उन्होंने प्रधानमंत्री बना दिया। फिर आठ साल जब हो गए तब उन्होंने मेदवेदेव को कहा कि तुम राष्ट्रपति बन जाओ, मैं प्रधानमंत्री बन जाता हूँ। पर संविधान में ऐसे संशोधन कर दिए कि अब सारी सत्ता प्रधानमंत्री के हाथ में आ गई और राष्ट्रपति महज एक फिगर है, एक रबर स्टैंप बन के रह गया। इस तरह से आठ साल काटे, फिर आठ साल के बाद वो वापस राष्ट्रपति बन गए, मेदवेदेव को प्रधानमंत्री बनवा दिया। तो इस तरह से वो खेल रहे हैं रशिया के संविधान के साथ और एक संवैधानिक तरीके से ही खेल रहे हैं आप देखें तो। ठीक है, तो इससे हमें समझ में आता है कि संविधान के ऊपर संकट संवैधानिक तरीकों से भी लाया जा सकता है। इस विषय के बारे में इस विषय के बारे में हमारे देश में राम मनोहर लोहिया जैसे नेता थे, उन्होंने कहा था, एक बहुत ही ताकतवर बात उन्होंने कही थी कि सड़कें अगर शांत हो जाए तो संसद आवारा हो जाती है। ठीक है, तो इस इस जो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स हैं वो तो इसको सीधा का सीधा आंसर राइटिंग में यूज़ कर सकते हैं। बाकी इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन भी ऐसे राइटिंग आंसर राइटिंग में आप यूज़ कर सकते हैं कि ये देखिए कि संविधान और सत्ता के जो गलियारे हैं वहाँ पर इस तरह के खेल अगर जनता ने होने दिए और जनता शांत बैठी रही, सड़कों पर विरोध प्रदर्शन करने नहीं उतरी, तो इसी तरह का खेल राजनेता खेलते रहेंगे, आपस में डील करते रहेंगे और एक लोकतंत्र के अंदर भी कोई शासक जो है वो राजा बन के उभर जाएगा। ठीक है, तो ये थी आज की पहली news. Moving on to the next news. आज की अगली न्यूज़ है अबाउट स्टेटहुड फॉर कैपिटल। ठीक है, अगर दिल्ली को संपूर्ण राज्य की मांग, संपूर्ण राज्य का दर्जा देने की मांग हमारे देश में होती रहती है और इससे संबंधित जो लोग भी पिछले चार पाँच सालों से न्यूज़ ट्रैक कर रहे हैं वो देख रहे हैं कि दिल्ली की केजरीवाल सरकार और केंद्र की मोदी सरकार के बीच में इसको लेकर काफ़ी टसल होती रहती है। बार बार कहा जाता है कि दिल्ली के चुनावों में जब सत्तर सीटों की एक असेंबली बनाई गई है तो कैसे उसे पूरे अधिकार नहीं दिए जाते हैं और दिल्ली की सरकार कहती है कि हमें मैक्सिमम अधिकार दिए जाए, पूर्ण राज्य का अधिकार दिया जाए। दिल्ली में कानून व्यवस्था एक बहुत बड़ी समस्या है, पर पुलिस प्रशासन राज्य सरकार के हाथ में नहीं है। ठीक है, तो ये बहुत बड़ी अनॉमली है। ठीक है, इसी तरह की अनॉमली यूएस में भी है, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में भी है। वॉशिंगटन डीसी जो है वहाँ का, जो वहाँ की राजधानी है, वहाँ का कैपिटल है, तो वो अपने आप में एक राज्य नहीं है। ठीक है, और उसके वहाँ से वो जो अपना सांसद चुनते हैं, जनप्रतिनिधि चुनते हैं, उसको पार्लियामेंट में वोटिंग का भी अधिकार नहीं है। हमारे यहाँ चलिए कम से कम ऐसी स्थिति नहीं है, दिल्ली से जो सांसद चुने जाते हैं वो बाकायदा लोकसभा में वोट करते हैं, पर वहाँ से जो रिप्रेजेंटेटिव चुने जाता है उनके पार्लियामेंट की लोअर हाउस में, which is the house of representatives, उसमें उसको वोटिंग का अधिकार नहीं होता। वो बयान दे सकता है, वो डिबेट डिस्कशन में पार्टिसिपेट कर सकता है। तो इस तरह की स्थिति बनती रहती है। तो वहाँ पर देखिए अभी क्या हुआ है, वहाँ का जो लोअर हाउस है, वहाँ की जो लोकसभा है आप कहिए, तो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स में ये बिल पास हुआ है कि वॉशिंगटन डीसी को भाई एक पूर्ण राज्य का दर्जा दे दिया जाए। लेकिन इसमें कैच ये है कि जो वहाँ की अपर हाउस है, वहाँ की जो राज्यसभा है आप समझिए, तो वहाँ का जिसको कि सेनेट कहते हैं, सेनेट में दूसरी पार्टी की मेजॉरिटी है, रिपब्लिकन पार्टी की मेजॉरिटी है, तो वो इस उन्होंने क्लियर कट कह दिया है कि हम तो इस बिल को पास नहीं होने देंगे। तो जब डेमोक्रेटिक पार्टी जो कि इस बिल के समर्थन में है, उनका वहाँ पे मेजॉरिटी है ही नहीं, तो कोई संभावना ही नहीं है कि वहाँ पर ये बिल पेश भी हो। सबसे और उसके ऊपर वहाँ के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप जो कि रिपब्लिकन पार्टी के राष्ट्रपति हैं, उन्होंने कहा है कि भूले भटके गलती से कहीं ये पार्लियामेंट से पास भी हो गया तो मैं इसे वीटो कर दूंगा। अमेरिका के जो राष्ट्रपति हैं उनके पास भारत के राष्ट्रपति से ज़्यादा वीटो पावर्स हैं। तो यहाँ पे वीटो पावर्स क्या कौन-कौन से हैं, पॉकेट वीटो और किस तरह के वीटो हमारे राष्ट्रपति के पास हैं, वो आपको पढ़ लेना चाहिए। इसी से ये पॉइंट देखिए रेलिवेंट हो जाता है। और वहाँ पर आप एक पॉइंट देख लेंगे, एडिशनल पॉइंट लक्ष्मीकांत ने आपको मेंशन मिलेगा कि कैसे यूएस के राष्ट्रपति के पास कौन-कौन से वीटो पावर हैं जो कि हमारे देश के राष्ट्रपति के पास नहीं है, क्योंकि हमारी एक संघीय, हमारा जो पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नेंस है और वहाँ पे प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, तो ये दोनों में अंतर है। ठीक है, तो यही बात थी related to Washington DC statehood and statehood for national capitals. ठीक है, moving on to the next news. At one click करके गुजरात गवर्नमेंट ने एमएसएमई और दूसरी बड़ी इंडस्ट्रीज के लिए भी एक योजना चालू की है। आज तो देखिए एमएसएमई से संबंधित बातें हो रही है क्योंकि आज एमएसएमई डे भी है। ठीक है, तो गुजरात में कह रहे हैं कि बारह हज़ार दो सौ सैंतालीस माइक्रो स्मॉल और मीडियम इंटरप्राइजेस और उससे बड़े इंडस्ट्रियल यूनिट्स भी हैं, including the textile industry. Textile industry का आपको पता होना चाहिए कि सब बहुत ज़्यादा अनस्किल्ड लेबर को एम्प्लॉय करता है टेक्सटाइल इंडस्ट्री। ठीक है, तो अनस्किल्ड लेबर यानी जिनको किसी तरह की स्किलिंग नहीं प्रोवाइड की गई है, तो जो समाज के एकदम हाशिए पर रह रहे लोग हैं उनको बहुत आसानी से टेक्सटाइल इंडस्ट्री में जॉब्स मिल सकती हैं और उसके ज़रिए वो गरीबी रेखा के ऊपर आ सकते हैं और इसमें महिलाएँ भी काम कर सकती हैं। तो किसी भी इंडस्ट्री में अगर महिलाएँ काम करें और महिलाओं के हाथों में अगर क्रय शक्ति जाए, परचेजिंग पावर जाए, तो उससे पूरी फैमिली का उत्थान होता है, बच्चों की एजुकेशन होती है, अच्छी हेल्थ केयर मिलती है और समाज का पूरा पूरा उत्थान महिलाओं के हाथ में क्रय शक्ति जाने से ही होता है। बांग्लादेश इसका जीवंत उदाहरण है। ऐसे राइटिंग में और मेंस में आंसर राइटिंग में ये पॉइंट आप मेंशन कर सकते हैं, women in Bangladesh and the textile industry. इसको गूगल करके इसके ऊपर पढ़ के शॉर्ट नोट प्रिपेयर करके आपको रखना चाहिए। ठीक है, तो ये जो अब वापस आते हैं इस न्यूज़ पे, ये इनिशिएटिव क्या है कि at one click is an online aid initiative for which the Gujarat government has committed rupees thirteen sixty nine crore of financial aid. ठीक है, तो ये एक ऑनलाइन एड इनिशिएटिव है, यानी एमएसएमईज और थोड़े थोड़े बड़े इंडस्ट्रीज को भी सहायता प्रोवाइड करेंगे एक क्लिक पे। इसके जरिए क्या होगा, the state government looks to restore the former vibrancy of the state by motivating sectors such as MSME, traders, bigger industries and businesses. Gujarat जो राज्य है वो व्यापार के लिए और ट्रेड के लिए जाना जाता है, पर अभी कोरोना संबंधित लॉकडाउन की वजह से वहां पर कुछ मंदी दिखाई दे रही है। वो चाह रहे हैं कि हम सबको सहायता दें बहुत आसानी से एक क्लिक पे, ताकि हमारा जो ये ट्रेडिंग में हमारी एक वाइब्रेंसी थी, एक जीवंतता थी, वो वापस से जागरूक हो सके, जागृत हो सके। ठीक है, तो क्या उसमें इनिशिएटिव क्या होगा, by transferring rupees seven sixty eight crore directly into the bank accounts of twelve to twelve thousand two forty seven MSMEs the initiative was launched. ठीक है, देखिए सात सौ अड़सठ करोड़ इन सब एमएसएमईज के अकाउंट में डायरेक्ट ट्रांसफर कर दिया गया। ये नहीं कि आप चाहें तो लोन ले सकते हैं या आपको लोन में इंटरेस्ट रेट कम दिया जाएगा या चलो पहले तीन इंस्टॉलमेंट मत देना, ऐसा नहीं है, सीधा डायरेक्ट पैसा इनके इसमें ट्रांसफर कर दिया गया है। ठीक है, तो यानी अब इससे ज़्यादा अब आपको आ, एक तरह से जिसको कहते हैं कि डोल कैसे दिया जाए और कैसे इससे ज़्यादा हेल्प की जाए कि सीधा आपके अकाउंट में पैसा ही ट्रांसफर कर दिया गया। ठीक है, the total loan amount of rupees eighty two hundred crore has been sanctioned as per the applications received to date. Out of this rupees forty one seventy five crore has already been disbursed. ठीक है, तो यानी वो ये वहाँ के चीफ मिनिस्टर ने बताया कि 1.3 लाख करोड़ का जो लोन 1.3 lakh applications from MSMEs and other industries has been received in the state under the Atmanirbhar Bharat package. Atmanirbhar Bharat package के तहत डेढ़ लाख करीब एक लाख तीस हज़ार एमएसएमई और दूसरे इंडस्ट्रियल यूनिट्स ने सरकार को लोन एप्लीकेशंस दिए हैं। उसमें से कईयों को मतलब समझिए कि 8,200 करोड़ का लोन सैंक्शन हो गया है और 4,175 करोड़ का लोन ऑलरेडी डिसबर्स हो गया है। तो पूरी ताकत से वहां पर एमएसएमईज को और दूसरी इंडस्ट्रीज को सपोर्ट किया जा रहा है कि वो वापस से जाग उठे एक तरह से। ठीक है, तो ये आपको देखिए एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, एट वन क्लिक योजना किस राज्य में लॉन्च की गई है, तो ये गुजरात राज्य में लॉन्च की गई है and it is aimed at which sector of the industry, तो एमएसएमईज।
और अगर टेक्सटाइल का ऑप्शन आए तो टेक्सटाइल भी आप इसमें मार्क करेंगे, ठीक है। फिर इसमें बोला जाएगा कि एट वन क्लिक जो है क्या वो आत्मनिर्भर भारत योजना का हिस्सा है, तो नहीं है। आत्मनिर्भर भारत योजना के तहत लोन्स दिए जा रहे हैं, वो एक अलग मामला है। यहाँ पर डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर किया जा रहा है, कैश बेनिफिट ट्रांसफर किया जा रहा है, ये आत्मनिर्भर भारत योजना का हिस्सा नहीं है, ये राज्य सरकार की अपनी एक अलग योजना है, ठीक है। Moving on to the next news, Apollo Tyres in Andhra. Apollo Tyre ने आंध्र प्रदेश में अपना मैन्युफैक्चरिंग प्लांट जो है कमीशन कर दिया है। देखिए 2016 में एक MOU, memorandum of understanding sign हुआ था government of Andhra Pradesh and Apollo Tyres के गुरुग्राम स्थित हेडक्वार्टर्स के बीच में, ठीक है। उसी समय करीब आंध्र प्रदेश 2016 से एक दो साल पहले आंध्र प्रदेश और तेलंगाना अलग हुए थे, तो उस समय दोनों राज्य चाह रहे थे, और खासकर के आंध्र प्रदेश जिनके हाथ से हैदराबाद जा रहा था, तो वो चाह रहे थे कि बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज उनके राज्य में आकर के लगे, तो एक एमओयू साइन हुआ था। जनरली एमओयूज पे एक्शन उतना तेज़ी से होता नहीं है, तो देखिए लग गए चार साल, अब फाइनली जाके वो प्लांट लग रहा है यहाँ पर, ठीक है। नौ जनवरी 2018 को उसका शिलान्यास किया गया था, फाउंडेशन स्टोन रखा गया था, कहाँ पर, चित्तूर डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आ सकता है, UPSC में आने के चांसेस बहुत कम है, किसी दूसरे एग्जाम में लेकिन आराम से आ सकता है कि कौन से राज्य में अपोलो टायर्स का नया मैन्युफैक्चरिंग प्लांट स्थापित किया गया है, and in which state has a new manufacturing plant for Apollo Tyres has been established, तो उसका आंसर है आंध्र प्रदेश। आपसे शहर का नाम भी पूछ सकता है, in which city has Apollo Tyre started their new manufacturing plant, तो आप बोल सकते हैं चित्तूर, ठीक है। ये क्वेश्चन आ सकता है। Moving on to the next news. आज एमएसएमई डे है, जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया, और ये एमएसएमई डे भारत सरकार नहीं मना रही है। United Nations on six April 2017 has adopted a resolution as per which 27 June is to be observed every year as the day of micro small and medium enterprises. The day was first observed in 2017, this year marks the fourth MSME day. ठीक है, तो चार साल से हम, ये चौथा साल है जब हम एमएसएमई डे मना रहे हैं सत्ताईस जून को। इस दिन की इंपॉर्टेंस क्या है देखिए, for achieving the sustainable development goals, यानी एसडीजी यहाँ पर आ गए, governments across the globe are required to create an environment for promoting innovation and creativity. हाँ, इनोवेशन और क्रिएटिविटी के जरिए ही हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को अचीव कर सकते हैं, क्योंकि हमें क्या करना है कि प्राकृतिक संसाधनों का दोहन यानी एक्सप्लॉयटेशन ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज भी कम से कम करना है, पॉल्यूशन को भी कम से कम करना है, और लेकिन हमें दुनिया भर में इकोनॉमिक एक्टिविटी को बढ़ाना भी है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग गरीबी रेखा के ऊपर आ सकें। ठीक है, तो ये कैसे होगा, मतलब how can you run with the hare and hunt with the hounds too, है ना, चित भी मेरी पट भी मेरी, दोनों काम कैसे होंगे? तो कुछ out of the box innovative solutions हमको खोज के निकालने पड़ेंगे। ठीक है, तो इसलिए बोला जा रहा है कि क्रिएटिविटी और इनोवेशन के जरिए ही हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को अचीव कर सकते हैं। और इसके लिए जो एमएसएमईज है, micro small and medium size enterprises हैं, उनके इंपॉर्टेंस को रिकॉग्नाइज करना पड़ेगा। बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज जो हैं वो बड़ा बड़ा पोल्यूशन करती हैं और बहुत ज़्यादा नेचुरल रिसोर्सेज को यूटिलाइज करती हैं, लेकिन ये छोटे लेवल पे जो माइक्रो स्मॉल इस तरह की इंडस्ट्रीज़ होती हैं वो जनरली इको फ्रेंडली तरीकों से अपना बिजनेस करती है। आप सोचिए अगर जूट के सूपा जैसे बनाती हैं औरतें या आपको अचार पापड़ वगैरह बनाती हैं तो इनके प्रोसेस में कोई ज़्यादा पॉल्यूशन जनरेट नहीं होता है, कोई बहुत ज़्यादा नेचुरल रिसोर्स यूज़ नहीं होता है और ऐसा भी नहीं कि इसका बेनिफिट कुछ ही हाथों में बड़े बड़े इंडस्ट्रियल हाउसेस के हाथों में जाता है, बल्कि जिनको सबसे ज़्यादा ज़रूरत है पैसे की उन्हीं तक ये बेनिफिट डायरेक्टली पहुँचता है। तो इसमें गवर्नमेंट को बिना कोई माथा पच्ची किए हुए कि कैसे कहाँ क्या हेल्प पहुँचाई जाए, बस अगर एमएसएमईज को थोड़ा प्रोत्साहन दे दिया जाए तो बहुत सारे जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं और आर्थिक विकास के हमारे गोल्स हैं वो सब अचीव हो सकते हैं। इस बात को यूनाइटेड नेशंस रिकॉग्नाइज कर रहा है, ठीक है। Globally the MSME sector is the largest employment provider and also the backbone of major economies. सबसे ज़्यादा इसी सेक्टर में लेबर एम्प्लॉय होता है और ये बड़ी बड़ी अर्थव्यवस्थाओं की रीढ़ की हड्डी एक तरह से कह सकते हैं। As per the International Council for Small Business data, MSMEs देखिए पचास परसेंट जीडीपी में कंट्रीब्यूट करते हैं ऑन एन एवरेज और सत्तर परसेंट एम्प्लॉयमेंट को में कंट्रीब्यूट करते हैं। Most of the employment generated by MSMEs is for the vulnerable sectors of our society. देखिए जो एकदम समाज के हाशिए पे लोग हैं, औरतें हैं, ट्राइबल लोग हैं, गरीब लोग हैं, रूरल एरियाज में रह रहे लोग हैं, नॉर्थ ईस्ट जैसे इनएक्सेसिबल एरियाज में रह रहे लोग हैं जहाँ मार्केट वगैरह उतना डेवलप नहीं है, वहाँ पर रह रहे लोगों को सबसे ज़्यादा फायदा पहुँचता है एमएसएमईज का बिजनेस जब फ्लरिश करता है तब। और देखिए जीडीपी में पचास परसेंट योगदान एमएसएमईज का है, हमारे जीडीपी में पचास परसेंट योगदान कृषि क्षेत्र का भी है। कृषि के बारे में हम कितना सुनते हैं और कृषि के महत्व को हम सब कितना रिकॉग्नाइज करते हैं, पर उतना ही कंट्रीब्यूशन आप देखिए एमएसएमई सेक्टर भी दे रहा है। प्लस दुनिया भर में ग्लोबल एवरेज है ये कि सत्तर percent on an average employment MSMEs provide करते हैं। ये कितनी बड़ी बात है। तो एमएसएमईज के इंपॉर्टेंस को हमें इस तरह से रिकॉग्नाइज करना चाहिए। ये जितना डेटा मैंने आपको बताया ये UPSC के अलावा किसी दूसरे एग्जाम में आराम से आपसे पूछा जा सकता है, which of the following are true that MSMEs regarding MSMEs. तो MSMEs on globally provide for seventy percent of employment on an average, ठीक है, और MSMEs provide for fifty percent और more of GDP globally on an average, ठीक है। तो ये दोनों ट्रू हैं, जो नहीं जानता है वो इन्हें फॉल्स भी मार्क करके आ सकता है। इन पॉइंट्स को आप नोट करके रखिए, याद करके रखिए, ठीक है। अभी MSME do two thousand twenty global corona pandemic के बीच में आया है। तो देखिए क्या है कि दुनिया भर में मिलियंस ऑफ पीपल, दसियों लाख लोगों ने अपनी जॉब्स खो दी हैं। तो एमएसएमईज के जरिए ही अब उनके उनके लिए एम्प्लॉयमेंट और इनकम जनरेशन की अपॉर्चुनिटीज़ बनेंगी, क्योंकि वापस अब वो कब शहरों में आएंगे, शहरों में बड़ा बड़ा इंडस्ट्रियल एक्टिविटी कब चालू होगा जहां हज़ारों लोग एक साथ एक असेंबली लाइन पे एक प्लांट में घुस के काम कर सकेंगे, ये कहना मुश्किल है। पर अपने घर में बैठ के दस पंद्रह लोग एक साथ काम कर सकते हैं, या पच्चीस लोग किसी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में, किसी तरह की भी यूनिट में, जैसे आपको पोहा बनाने की मशीन होती है, पोहा बनाने की मशीन में बीस पच्चीस लोग काम करते हैं, एक आदमी मालिक होता है। तो ये बहुत एक एमएसएमई का बहुत अच्छा उदाहरण है। छत्तीसगढ़ राज्य में बहुत इस तरह के छोटे छोटे यूनिट्स फैले हुए हैं। तो इस तरह के स्पॉन्ज आयरन यूनिट्स हैं, इस तरह के यूनिट्स में बहुत काम हो सकता है। इस तरह के लो, लोगों को जो शहरों से वापस आ गए हैं, वर्कर वगैरह जिनकी जॉब्स चली गई हैं उनको यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड हो सकता है। तो कोरोना पेंडेमिक के समय में एमएसएमई एक ऐसा हथियार है जिसको इस्तेमाल करके कि एब्सोल्यूट डेस्टिट्यूशन से लोगों को बचाया जा सकता है। ठीक है, तो एमएसई के एमएसएमई के इंपॉर्टेंस को हम सबको रिकॉग्नाइज करना चाहिए। और एमएसएमई का जो क्लासिफिकेशन है वो इस साल चेंज हुआ है। हमारे फाइनेंस मिनिस्टर ने चेंज करके बताया है कि मैन्युफैक्चरिंग और सर्विसेज का पहले अलग-अलग क्लासिफिकेशन होता था कि किसको माइक्रो बोला जाएगा, किसको मीडियम, किसको स्मॉल बोला जाएगा। मेरी पिछले कई वीडियोज़ में मैंने वो टेबल शेयर किया है, अगर आपको पता नहीं है, याद नहीं है, तुरंत गूगल करके वो टेबल निकाल के याद कर लीजिए। गारंटी से उस पर क्वेश्चन आने वाला है कि कितने लाख कितने करोड़ के टर्नओवर के ऊपर में माइक्रो, स्मॉल और मीडियम इंडस्ट्री बोला जाता है, एंटरप्राइज बोला जाता है। ठीक है, moving on to the next news. अभी सेरो सर्वे किया जा रहा है पूरे देश में, दिल्ली में actually, as part of one of the five aspects of the revised COVID nineteen response plan of New Delhi. देखिए न्यू दिल्ली की जो अरविंद केजरीवाल गवर्नमेंट है उन्होंने एक revised COVID nineteen response plan बनाया है, उसमें पाँच एस्पेक्ट इंपॉर्टेंट है ऐसा बताया जा रहा है। वो पांचों एस्पेक्ट क्या है आपको पता होने चाहिए। तो Delhi government jointly with National Centre for Disease Control, ठीक है, एनसीडीसी के साथ मिलकर एक सेरो सर्वे कराएँगे। सेरोलॉजिकल सर्वे, सेरोलॉजिकल यानी रिलेटेड टू ब्लड होता है। <clears throat> Serum word जो है वहीं से आया है। The survey will help in determining the extent of spread of the corona virus disease in New Delhi. ठीक है, बीस हज़ार लोगों को इस सर्वे में आ, कवर किया जाएगा न्यू दिल्ली की, न्यू दिल्ली की ग्यारह डिस्ट्रिक्ट्स में से। ठीक है, इसमें ELISA, enzyme linked immuno absorbent assay based antibody kit जो है उसका इस्तेमाल किया जाएगा। जनरली एलिजा टेस्ट जो है वो एचआईवी वायरस के लिए, एड्स के डिटेक्शन के लिए किया जाता है। यहाँ पर आरटीपीसीआर यूज़ किया जाता था, पर ये जो सीरो सीरो सर्वे है इसमें एलिजा टेस्ट यूज़ किया जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, घुमा फिरा के UPSC अगर पूछना चाहे तो यही पूछ लेगा कि सीरो सर्वे में कोरोना के लिए कौन सा टेस्ट यूज़ किया जाता है। आप अगर सीरो सर्वे के इस अलग एस्पेक्ट से वाकिफ़ नहीं हैं तो आप एलिजा को मार्क नहीं करेंगे, क्योंकि एलिजा तो एचआईवी टेस्ट के लिए होता है। यहाँ पर आरटीपीसीआर और दूसरे टेस्ट किए जाते हैं, पर यहाँ पर सेरो सर्वे में एलिजा टेस्ट किया जाता है। ये पॉइंट मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, इसको याद रखिए, नोट करके रखिए। ठीक है, जो National Institute of Virology, National Institute of Virology कहाँ पर लोकेटेड है? पुणे में लोकेटेड है। तो इन्होंने एक किट डेवलप किया है एलिजा टेस्ट का, तो इसमें एक इसको यूज़ किया जाएगा। अब pilot sero survey was conducted in New Delhi by using the antibody kit earlier in the month. पहले ही इसका एक टेस्ट किया जा चुका है, इससे काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स पाए गए थे। The antibody kit of NIV is known by the name Covid Kavach ELISA. देखिए इसके तो नाम में ही एलिसा उन्होंने बोल दिया है कि एग्जाम देने वाले लोग कहीं कंफ्यूज ना हो जाए। आप भी याद रखिए कोविड कवच एलिसा या कोविड कवच नाम से ही पूछेगा एग्जाम में, एलिसा तो बता नहीं देगा आपको। ठीक है, तो आपको ये याद रखना चाहिए। इसमें क्या होता है, the presence of the COVID nineteen immunoglobulin G, I G capital G antibody in the blood sample of an individual will suggest past exposure to the COVID-19 virus. Basically, रैंडम लोगों को टेस्ट किया जाएगा और पता चलेगा कि इन लोगों को कोरोना होके जा चुका है कि नहीं। अगर आपको पता नहीं है तो पता होना चाहिए। मैं फिर भी बता दूँ कि 80 परसेंट लोगों को जो कोरोना होगा उन्हें पता तक नहीं चलेगा कि उन्हें कोरोना हुआ था। 15 परसेंट लोगों को हल्का सर्दी जुकाम वगैरह होगा। पाँच परसेंट लोग ऐसे होंगे जिन्हें अस्पताल में भर्ती करना पड़ेगा और फाइनली एक से दो या तीन परसेंट लोग ऐसे निकलेंगे जिनकी जो है अनफॉर्चुनेटली डेथ हो जाएगी। पर 80 परसेंट लोगों को पता तक नहीं चलेगा कि उन्हें कोरोना हो गया है और ऐसी उम्मीद है, अभी तक ये श्योर नहीं है, पर ऐसी उम्मीद है कि जिसको एक बार कोरोना होकर निकल गया उसे वापस कोरोना होने की कोई संभावना नहीं रहेगी, वो कोरोना के प्रति इम्यून हो चुका होगा। तो वो जो इम्यूनिटी डेवलप होगी, आपके बॉडी में कोरोना आया, आपकी बॉडी ने उससे डील करने के लिए एक एंटीबॉडी बना ली, वो एंटीबॉडी आपके ब्लड में प्रेजेंट है कि नहीं, ये रैंडम लोगों से जा जाके सर्वे किया जाएगा तो पता चलेगा कि कितने लोगों को कोरोना होके निकल चुका है और इसका स्प्रेड किस तरह से हो रहा है। ठीक है, तो देखिए इम्यूनोग्लोबुलिन जी एंटीबॉडी के बारे में बता रहे हैं। The immune system develops the antibody in the blood and other body fluids and other body fluids. देखिए ब्लड के साथ साथ दूसरे बॉडी फ्लूइड्स यानी लिम्फ और इस तरह की चीज़ों और शायद ब्लड प्लाज्मा, इसमें भी ये मिलता है for protection against bacterial and viral infection. The antibody IgG develops in seven to twelve days after an infection और इम्यूनाइजेशन। देखिए ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है, किसी भी एग्जाम में आ सकता है। आईजीजी कितने दिनों के बाद बॉडी में डेवलप होता है, तो वो सात से बारह दिन के बाद में डेवलप होता है। ठीक है, चलिए moving on to the next news. आज की अगली न्यूज़ है अबाउट एक्ट एक्सेलरेटर। देखिए ये क्या है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट ये टर्म है। बेसिकली कोरोना से डील करने के लिए डब्ल्यू एच ओ ने बहुत सारे देशों का एक यूनाइटेड फ्रंट बनाया है कि आइए मिल के हम लोग लड़ते हैं कोरोना पेंडेमिक से, सब पैसा इसमें प्रोवाइड करो और हम सबकी सहायता के साथ पूरी दुनिया भर में मिलकर कोरोना से लड़ेंगे। इतनी सी बात है। लेकिन एक्ट एक्सेलरेटर क्या है, ये ज़रूर किसी एग्जाम में आ सकता है, जिसको नहीं पता है वो अचानक से वहाँ पे घबरा के कोई गलत ऑप्शन मार्क कर दे सकता है। तो ऐसी स्थिति ना आए, पहले ही हम लोग देख लेते हैं। A coalition led by the W H O to combat the outbreak of the COVID nineteen pandemic has informed on 26 June that it would require US dollar 31.3 billion in the next 12 months for continuing its fight against the pandemic. देखिए अगले 12 महीनों में इन्हें 31.3 बिलियन डॉलर्स चाहिए। तो अब दुनिया भर में आप किसी बीमारी से लड़ेंगे तो इतने पैसे तो चाहिए ही होंगे। As of today the coalition has been able to collect US dollar 3.4 billion which is 27.9 billion less than what they would require. जितना आज तक पैसा वो जुटा पाए हैं उसका 10 गुना उन्हें चाहिए, 10 गुना, जो कि इस कोरोना पेंडेमिक से लड़ने के लिए। देखिए दुनिया भर के लोगों को, देशों को अब और मिल के सामने आना पड़ेगा। और डब्ल्यू एच ओ अपने पिछले रिकॉर्ड से बहुत ज़्यादा डब्ल्यू एच ओ पर लोगों का विश्वास नहीं रह जा रहा है, क्योंकि ऐसे एलिगेशंस हैं कि इस पेंडेमिक की शुरुआत में ही डब्ल्यू एच ओ को पता था कि ये बीमारी बहुत तेज़ी से फैल रही है, पर चाइना की गवर्नमेंट नहीं बताना चाहती थी दुनिया को, उन्हें लगा था कि हम रोक लेंगे, अपने ही यहाँ छुपा लेंगे, तो डब्ल्यू एच ओ ने उनका साथ दिया था। ऐसे आरोप हैं कि डब्ल्यू एच ओ ने चाइना के साथ मिलकर इस बीमारी के बारे में जानकारी छुपाई थी। तो अब दुनिया के देशों का देखिए डब्ल्यू एच ओ पर उतना ज़्यादा भरोसा नहीं रह जा रहा है। ऐसे समय में आप तीस तीस चालीस चालीस बिलियन डॉलर अगर मांगने जाएंगे तो कैसे होगा। ठीक है, तो डब्ल्यू एच ओ लेड जो कोalition है जिसके बारे में न्यूज़ है वो बता रहे हैं कि एक्ट एक्सेलरेटर इनिशिएटिव जो है, जिसका एक्ट का मतलब है access to COVID nineteen tools. ठीक है, कोविड नाइन्टीन के टूल्स क्या है, टेस्टिंग किट्स हैं और आपका जो क्या कहते हैं वेंटिलेटर्स हैं और इस तरह की जो नई नई दवाइयाँ भी इनके लिए यूज़ की जा रही हैं, ये सारे टूल्स वो चाहते हैं दुनिया भर के हर देश में प्रोवाइड किए जाएँ, क्योंकि जो गरीब देश हैं उनके पास इतना उनका एक्सेस नहीं है। तो एक्ट एक्सेलरेटर यानी एकदम एक्सेलरेटेड स्पीड में जल्दी जल्दी दुनिया भर में इन चीज़ों को फैला दिया जाए। ठीक है, एम इसका क्या है कि they intend to develop two billion doses of COVID nineteen vaccine by the end of twenty twenty one. अभी तो वैक्सीन देखिए बनी नहीं है, जब बन भी जाए तो 2021 के अंत तक 2 बिलियन डोज बनाना चाहते हैं। दुनिया में करीब साढ़े सात बिलियन लोग रहते हैं। ठीक है, out of the 2 billion the coalition expects that the 1 billion will be bought by low and middle income countries. ठीक है, at present under the initiative the aim is to scale up the development and delivery of 500 million COVID nineteen test kits. Right now तो वो टेस्ट किट ही दुनिया भर में 50 करोड़ बांटने की प्रोसेस में है। तो डब्ल्यू एच ओ का एक्ट एक्सेलरेटर है, एक्ट का फुल फॉर्म है access to COVID nineteen tools. ठीक है, तो आज की देखिए ये टिडबिट्स मैं रोज आपके लिए आपके लिए लेते लेके आता हूँ। छोटी छोटी न्यूज़ है, कोई मिस कर जा सकता है, पर एमसीक्यूज में बहुत आसानी से पूछी जा सकती है। ठीक है, लेफ्ट से राइट आप देखते चलिएगा। लेफ्ट में सबसे पहली न्यूज़ है voters over 64 can opt for postal ballot. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत आसानी से किसी भी एग्जाम में, मल्टीपल एग्जाम्स में ये एमसीक्यू आ सकता है कि ये गवर्नमेंट ने अभी रूल्स में चेंज किया है। ठीक है, कोई कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट नहीं किया। देखिए ये भी एक माइनर पॉइंट है कि in October twenty the law ministry amended the conduct of election rules to allow people with disabilities and those who are 80 or older to opt for postal ballots. 2019 के अंत में लॉ मिनिस्ट्री ने rules, conduct of election rules में चेंजेस किए थे कि जो 80 के ऊपर हैं और जिनके शरीर में डिसेबिलिटीज़ हैं, जो दिव्यांग हैं, उन वो पोस्टल बैलेट यानी बाई पोस्ट अपना वोट भेज सकते हैं। पर अब कोरोना से संबंधित जब ये स्थिति आ गई तो इलेक्शन कमीशन ने बोला कि आप थोड़ा सा रिवाइज करिए अपने इन गाइडलाइंस को। तो अब वो कह रहे हैं कि पैंसठ और उसके ऊपर, ठीक है, यानी वोटर्स ओवर 64 अब वो पोस्टल बैलेट यानी बाई पोस्ट अपना वोट भेज सकते हैं। ठीक है, तो ये पॉइंट कि 64 इयर्स के ऊपर के लोग पोस्टल बैलेट भेज सकते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। और ये कैसे हुआ, तो कंडक्ट ऑफ इलेक्शन रूल्स में लॉ मिनिस्ट्री ने चेंज किया है, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट नहीं है, conduct conduct of election rules में चेंज करके ये नया प्रोविजन लाया गया है। ठीक है, अब देखिए टॉप में न्यूज़ है, NASA has renamed DC headquarters after Mary W Jackson. Mary W Jackson कौन है? तो जो पहले नासा के अपोलो मिशंस थे जिनके ज़रिए नासा के एस्ट्रोनॉट चाँद तक गए थे, उसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल एक महिला साइंटिस्ट थी, उन्होंने प्ले किया था, और वो अश्वेत अफ्रीकन अमेरिकन ब्लैक महिला थी, मैरी डब्ल्यू जैक्सन उन, उनका नाम था। तो उनको नासा अब रिकग्नाइज करना चाहता है, उनको सेलिब्रेट करना चाहता है। अक्सर ये बहुत बात उठती है कि टेक्नोलॉजी के फील्ड में महिलाओं के को एक तो ज़्यादा घुसने ही नहीं दिया जाता है, और जो उनका अचीवमेंट है, जो उनकी अकॉम्प्लिशमेंट है, उनको ज़्यादा पब्लिक को पता भी नहीं चलने दिया जाता है, उनको ज़्यादा सेलिब्रेट भी नहीं करने दिया जाता है। तो एट अ टाइम जब अमेरिका में राइट now जो है श्वेत और अश्वेत रंग, नस्ल भेद और रेस रिलेशंस के ऊपर बहुत बात चल रही है, इसको लेके काफ़ी वायलेंस हो रही है, काफ़ी टेंस माहौल है। ऐसे समय में ये बहुत इंपॉर्टेंट एक स्टेप नासा ने उठाया है कि एक अश्वेत महिला वैज्ञानिक जिन्होंने एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा किया था, आर्गुएबली हम मानव जाति के आज तक के सबसे बड़े वैज्ञानिक अकॉम्प्लिशमेंट में, जो कि एक इंसान को चाँद पर पहुंचाना था, उसमें इन महिला ने मैरू डब, मैरी डब्ल्यू जैक्सन ने एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। उनको इस तरह वो सेलिब्रेट कर रहे हैं कि अपने हेडक्वार्टर का नाम ही वो उनके नाम पर रख दे रहे हैं। ठीक है, तो ये बहुत ही बड़ा एक कदम उन्होंने उठाया है और ये बहुत सम्मान करने योग्य है। प्लस ये हमारे लिए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। बहुत आसानी से किसी भी एग्जाम में आ सकता है किस महिला साइंटिस्ट के ऊपर नासा ने अपने हेडक्वार्टर का नाम रख दिया है, तो वो है, वो है मैरी डब्ल्यू जैक्सन। थोड़ा और अगर टफ करना चाहे तो मैरी डब्ल्यू जैक्सन ने ने नासा के किस प्रोजेक्ट में पार्टिसिपेट किया था, तो अपोलो मिशंस में पार्टिसिपेट किया था। अगर बहुत ही आउटलैंडिश कोई क्वेश्चन आ जाए, बहुत ही ज़्यादा टफ करके कि उनके अचीवमेंट में क्या वो, तो किस लिए उनका अचीवमेंट सेलिब्रेट किया जा रहा है, तो वो अश्वेत और महिला वैज्ञानिक थी और इनके जो समाज के हाशिए पर रह रहे वर्ग हैं उनके साइंस एंड टेक्नोलॉजी में अचीवमेंट्स को हम सेलिब्रेट करना चाहते हैं, इसलिए उनके नाम पे नासा ने अपने हेडक्वार्टर का नाम दिया है। तो मैरी डब्ल्यू जैक्सन तो माइकल जैक्सन जैसा नाम है, मैरी डब्ल्यू जैक्सन आपको याद रखना ही चाहिए। ठीक है, देखिए अब नीचे वाली न्यूज़ पे आइए। Ocean on Jupiter's moon Europa deemed potentially habitable. NASA के साइंटिस्ट बता रहे हैं कि जुपिटर का एक मून है यूरोपा, यूरोप के नाम पे उसका नाम यूरोपा रखा गया है, तो उसमें अब पता चल रहा है कि वहाँ पे ओशंस भी हैं। ठीक है, और इसकी वजह से शायद, शायद वहाँ पे रहा जा सकता है, पोटेंशियली हैबिटेबल है। हैबिटेबल का मतलब इनहेबिटेबल नहीं होता है, हैबिटेबल मतलब है क्या पता कुछ तरह के बैक्टीरिया वगैरह रह सके वहाँ पर, ये नहीं कि सीधा इंसान ही जाके रहना चालू कर देगा। यूरोपा के ओशियन जो हैं नीचे देखिए बता रहे हैं कि they may have been formed after water rich minerals ejected their water thanks to heating caused by the decay of radioactive elements in its interior early in the history. पानी वहाँ पे कैसे आया? ठीक है, तो वहाँ पे ऐसे मिनरल्स थे जिनमें पानी था और उसके कोर में रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स हैं। रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स जो है उन्होंने अपना जो है क्या कहते हैं कि डीके हुआ, रेडियो एक्टिव डीके एक प्रोसेस है, साइंस एंड टेक में आपसे पूछा जा सकता है क्वेश्चन, जिनको क्लियर नहीं है उनको पढ़ लेना चाहिए। हाफ लाइफ क्या होती है, रेडियो एक्टिव डीके, उसमें गामा रेस का प्रोडक्शन होता है कि कौन सी रेस का प्रोडक्शन होता है, आपको थोड़ा इसी से देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है, आपको रिवाइज करके रख लेना चाहिए जिनको क्लियर नहीं है। ठीक है, तो उससे हीट भी जनरेट होती है। ये पूछा जा सकता है क्या ये एक एक्सोथर्मिक प्रोसेस है? हाँ बिल्कुल, ये जो रेडियो एक्टिव डीके है it is an exothermic process जिसमें हीट जनरेट होती है, जिसकी वजह से मिनरल्स से पानी निकल जाता है और वो एक सबटेरेनियन यानी सरफेस के नीचे एक तरह का ओशियन बन गया है उसकी वजह से। ठीक है, और देखिए ये लास्ट जो टिडबिट है आज की वो है ममता दीदी, ममता बनर्जी जो वेस्ट बंगाल की चीफ मिनिस्टर हैं, उन्होंने कहा है कि कोल माइनिंग में 100% एफ डी आई ये ठीक नहीं हो रहा है। कोल माइनिंग में गवर्नमेंट एक के बाद एक प्रयास कर करके दूसरे देशों की कंपनीज को इस सेक्टर में लाने का बार बहुत सालों से प्रयास कर रही है, जो कि अभी तक तो खैर सफल नहीं हो पाया है। पहले उन्होंने कैप्टिव माइनिंग को अलाउ किया, उसके बाद उन्होंने कमर्शियल माइनिंग को अलाउ किया है, हंड्रेड परसेंट एफ भी अलाउ कर दिया है। लेकिन तो ये आपसे इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से यही है कि आपसे पूछा जा सकता है कि कौन से सेक्टर में, कोल सेक्टर में कितना परसेंट एफ अलाउड है, तो हंड्रेड परसेंट एफ अब अलाउ हो चुका है। कमर्शियल माइनिंग विदेशी कंपनियों के माइंस ओन करने पर भी पूरा पूरा गवर्नमेंट ने ओके अब दे दिया है, ठीक है। तो थैंक यू गाइज, ये थी आज की करंट न्यूज़ की, आज की सारी Current Affairs की कवरेज। मुझे उम्मीद है कि मेरा अप्रोच आपको अच्छा लगा होगा। मुझे उम्मीद है मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। अगर आपको अच्छा लग रहा है तो अपने फ्रेंड्स के साथ मेरी वीडियोस को शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आने वाले दिनों में UPSC प्रीलिम्स के प्रिपरेशन के लिए मैं एक जिसे कहते हैं कि एक करंट और रैपिड अफेयर्स के लिए बहुत सारी वीडियोस लेके आने वाला हूं आपके लिए, तो जिसमें कि आप बहुत सारे फ़ायदे के वीडियोस आप उसमें देख सकते हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए, उन सारे वीडियोस से आप फ़ायदा उठा सकेंगे, ठीक है। थैंक यू, मिलते हैं कल।